Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sagar study group. और आज की इस वीडियो में हम B.SC. THIRD YEAR के जो ओपन बुक से EXAMINATION हो रहे हैं उनका आज हम Foundation course का Hindi subject का संपूर्ण प्रश्न पत्र लेकर आए हैं। तो आइए हम इस वीडियो में देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है सही विकल्प चुनिए। इसमें जो पहला क्वेश्चन है मुहावरा किस भाषा का शब्द है, तो इसका आंसर होगा अरबी यानी ए। और सेकंड क्वेश्चन है भारत में सर्वप्रथम दूरदर्शन का आगमन हुआ, तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ उनसठ। फिर इसके बाद है अंग्रेजी भाषा के मेमोरेंडम को हिंदी में क्या कहते हैं, तो इसका आंसर होगा ज्ञापन। फिर इसके बाद है फोर्थ, हिंदी की लिपि का नाम क्या है, तो इसका नाम है देवनागरी। फिर इसके बाद है भारत के ऋषियों ने जीवन को कितने आश्रमों में विभाजित किया है, तो इसका आंसर है चार। फिर इसके बाद है खंडवा लघुत्तरीय प्रश्न, और इसमें जो पहला क्वेश्चन है हमारा जवारा नृत्य कब और किस क्षेत्र में किया जाता है। और इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है सोशल मीडिया पर टिप्पणी लिखिए, और इसका जो थर्ड क्वेश्चन है अच्छे अनुवाद की तीन विशेषताएं लिखिए। तो यहाँ पर ये पहले क्वेश्चन का आंसर इसके जस्ट नीचे दिया गया है, और इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है इसका आंसर भी जस्ट इसके नीचे दिया गया है। और इसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन हमने किया था अच्छे अनुवाद की तीन विशेषताएं इसके नीचे दी गई हैं, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। फिर इसके बाद है खंड सात दीर्घोत्तरीय प्रश्न, इसमें जो चार क्वेश्चन को करना था तो यहाँ पर टिक लगे हैं जिसको हमने किया है। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो है टूटते हुए एकांकी में लड़की को क्या लगता है कि वह दोहरी जिंदगी जी रही है। और सेकंड क्वेश्चन है संक्षिप्तियों के चार उदाहरण दीजिए। और इसमें जो थर्ड क्वेश्चन है मोबाइल के लाभ व हानि पर अपने विचार लिखिए। और फोर्थ क्वेश्चन है जो नैतिक मूल्य किसे कहते हैं, किन्हीं दो नैतिक मूल्यों को समझाइए। तो यहाँ पर इसका जो पहला क्वेश्चन है इसका आंसर इसके नीचे दिया गया है। इसका जो सेकंड क्वेश्चन है इसका आंसर जस्ट इसके नीचे दिया गया है। इसका जो थर्ड क्वेश्चन है लाभ और हानि लिखने थे मोबाइल के, तो यहाँ पर इसके लाभ दिए गए हैं और इस और इस स्लाइड पर इसका जो नुकसान है, जो हानि है वो दी गई है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। और ये नैतिक मूल्य है, जो नैतिक मूल्य का आंसर जो नीचे दिया गया है, तो आप यहाँ से इसको देखकर लिख सकते हैं। तो THANKS FOR WATCHING। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें।